नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं कि कैसे हमारी सरकार, जो Bureaucracy हमारी है, नौकरशाही जो हमारी है, खासकर सिविल सर्विसेज, सेक्रेटेरिएट की सर्विसेज, इसमें कैसे बड़ा बदलाव कर रहे हैं। और ये जो बदलाव है ये उनकी निजी इच्छा पर, यानी जो आज सरकार चला रहे हैं लोग, उनकी अपनी इच्छाओं पर आधारित है। इसके लिए Bureaucracy में, समाज में या जो लोग भी और स्टेक होल्डर्स हैं, उसमें कोई बड़ा कंसल्टेशन, कोई बहुत बड़ी बातचीत नहीं हुई कभी। देखिए, भारत जब आज़ाद हुआ तो ये माना गया था कि Bureaucracy जो अपनी है, जो नौकरशाही अपनी है, जो ब्रिटिश हुकूमत को स्थापित करने, उसके कामकाज को सहज बनाने, उसको मदद करने के लिए खड़ी की गई है, ये माना गया कि उसमें सुधार तो ज़रूर होना चाहिए। इसलिए प्रशासनिक सुधार की कई कोशिशें की गईं और वो कोशिशें आज भी जारी रही हैं, लेकिन उनका एक वैधानिक संसदीय स्वरूप रहा है। इसलिए मैं स्वरूप कह रहा हूं कि संसद में बातचीत होती रही है, बाकायदे कई बार आ, कुछ संकल्प लिए जाते रहे हैं, कई बार कानून बनते रहे हैं, लेकिन इस बार जो हो रहा है वो सीधे सरकार अपनी तरफ से कर रही है। उसके लिए कोई न तो संसदीय फोरम पर, न तो दूसरे सर्वदलीय फोरम्स पर कोई ऐसी चर्चा नहीं। तो इसलिए हमारा मानना है कि ये जो परिवर्तन बदलाव की कोशिश हो रही है, इसके पीछे ज़रूर कोई बड़ा राजनीतिक कारण है। वो क्या है, पहले तो हम ये देखते हैं कि किस तरह का परिवर्तन किया जा रहा है। अभी एक नया प्रस्ताव जो भारत सरकार के कार्मिक सचिव ने डीओपीटी जो उनका मंत्रालय है, उसमें एक अनौपचारिक प्रस्ताव कहा है देने को कि भाई ये जो निजी क्षेत्र है वहाँ से कम से कम 400 पद डिप्टी सेक्रेटरी के और निदेशक यानी डायरेक्टर के इतने पद सृजित किए जाने चाहिए, इतने पदों की नियुक्ति हो जानी चाहिए। और ये कुल मिलाकर 650 पोस्ट हैं जिनमें 60 परसेंट को भरना है। तो ये कार्मिक जो मंत्रालय अपने देश का है, कार्मिक सुधार मंत्रालय, उसके सेक्रेटरी ने डीओपीटी से ये प्रस्ताव तैयार करने को कहा है। अगर ये हो जाता है तो भारत सरकार भारत सरकार के जितने प्रमुख मंत्रालय हैं, सचिवालय में जो काम करने वाले लोग हैं, उसमें जो बड़े पद होते हैं उनके और जो नीचे के पद होते हैं उसके बीच के जो पद हैं बड़े, ये माना जाता है कि निदेशक और डिप्टी सेक्रेटरी दोनों के बीच में एक सेतु का, एक लिंक का काम करते हैं, एक पुल का काम करते हैं। इस पुल पर बैठे हुए जो लोग होंगे वे सारे के सारे लोग ऐसे क्षेत्रों से होंगे जो पहले से भारत में निजी क्षेत्र के रूप में काम कर रहे हैं या दूसरी और सेवाओं से होंगे। अब हमारा ये कहना है कि इसके कई डायमेंशन हैं और इन डायमेंशंस पर जाने से पहले मैं आपको, अपने दर्शकों को ये भी बताऊंगा कि कुछ ही समय पहले जब भारत में चुनाव चल रहा था, उसी वक्त अप्रैल महीने में भारत सरकार ने नौ ज्वाइंट सेक्रेटरी, ज्वाइंट सेक्रेटरी वे लोग होते हैं जो भारत की नौकरशाही में निर्णय लेते हैं, जो एक तरह से सरकार और प्रशासन का संचालन करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो नौ ज्वाइंट सेक्रेटरीज की नियुक्ति की थी। भारत सरकार में पहली दफा ज्वाइंट सेक्रेटरी बनाया गया यूपीएससी का एग्जाम कंप्लीट पूरा किए बगैर, उसको पास किए बगैर। अब हम और डायमेंशन पर जाने से पहले ये जरूर रखना चाहेंगे आपके सामने कि भारत की जो जनता है, भारत का जो समाज है, भारत के जो परिवार हैं, इन पर समाजों, इन परिवारों से, अवाम के बीच से जो नौजवान यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ने जाते हैं, वो अपना ग्रेजुएशन करने के बाद या पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद परीक्षाओं में, प्रतियोगी परीक्षाओं में बैठते हैं और IAS, आईपीएस, आईएफएस बनने का सपना उनका होता है। इस सपने में बहुत सारा वक्त वो खपाते हैं और बहुत साधारण परिवारों के लड़के भी या अमीर परिवारों के लड़के, सबके लिए दरवाजा खुला होता है। प्रशासनिक सेवाओं में यूपीएससी के जरिए एक स्वतंत्रता या एक समानता का जरूर दर्जा रहा है कि जो तैयारी करना चाहे वो IAS, आईपीएस, आईएफएस बन सकता है अगर वो सफल अपनी तैयारी में हो गया तो। लेकिन अब ऐसे भी अवतरित हो जाएंगे अफसर, ज्वाइंट सेक्रेटरी सीधे बनकर, जो कोई यूपीएससी की तैयारी नहीं करेंगे, जो कई कहीं मशक्कत नहीं करेंगे, जो कोई ऐसा एग्जामिनेशन, रिटन एग्जामिनेशन फेस नहीं करेंगे, यानी कंपटीशन के बगैर वो एक छोटे से कंपटीशन के जरिए आएंगे। वो प्रशासनिक सेवाओं में पहले से होंगे, स्वायत्त संस्थाओं में होंगे, यूनिवर्सिटीज में हो सकते हैं, प्राइवेट सेक्टर में हो सकते हैं, बैंक में हो सकते हैं, किसी और उपक्रम में हो सकते हैं। ऐसे ही नौ लोगों को हाल में अप्रैल महीने में लिया गया, जबकि आचार संहिता भी लागू थी और चुनाव चल रहा था। पहले से प्रक्रिया उनकी चल रही थी, इसलिए माना गया कि भारत सरकार ले सकती है। अब उसी के नक्शे कदम पर और आगे बढ़ाया जा रहा है दायरा कि अब निजी क्षेत्र से लिए जाएंगे। और हम जानते हैं कि भारत का निजी क्षेत्र कैसा है। भारत के निजी क्षेत्र में एक तो जो उसका जो रुझान है, झुकाव है, हम सब जानते हैं कि भारत में आर्थिक सुधारों के बाद जब नव उदारवादी अर्थतंत्र भारत पर स्थापित किया गया, उसके बाद से ही जिस तरह से भारत का निजी क्षेत्र अवाम के बड़े सरोकारों से एक तरह से ऐसा लगता है कि उसके बरक्स वो बिल्कुल अलग ढंग से सोचता है, उसकी ज़िंदगी अलग है, उसकी दुनिया अलग है, उसके कंसर्न्स अलग हैं। तो ऐसे लोगों के बीच से हम ये नहीं कह रहे हैं कि निजी क्षेत्र में सब लोग एक जैसे होते हैं, लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है कि प्राइवेट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर के जो मानसिकता है पीपल्स कंसर्न को लेकर, उसमें एक अलग अलग खाम अलग अलग सोच है। और अब प्राइवेट सेक्टर के सीधे लोग भारत की जो पब्लिक इंस्टीट्यूशंस हैं उसको चलाने, उसको संचालित करने में लिए जाएंगे। और ये जो नया आदेश है, नया नई जो प्रक्रिया शुरू हुई है, बड़े पैमाने पर 60 परसेंट डिप्टी सेक्रेटरी और निदेशक लिए जाएंगे। इसमें एक और बहुत दिलचस्प बात है जिसका खुलासा आज इंडियन एक्सप्रेस ने किया है। आरटीआई के जरिए उन्होंने ये खबर लिखी है और उसमें उन्होंने बताया है कि एससी एसटी ओबीसी जिनके लिए एफर्मेटिव एक्शन के जरिए Reservation प्राप्त होता रहा है ऐसी सेवाओं में, उनके लिए भी दरवाजे बंद हो जाएंगे। अगर आप डिप्टी सेक्रेटरी और निदेशक के पदों पर नियुक्तियां 60 परसेंट कर रहे हैं और उसमें Reservation के प्रिंसिपल्स फॉलो नहीं किए जा रहे हैं, एफर्मेटिव एक्शन को दरकिनार किया जा रहा है। और दिलचस्प बात है कि इंडियन एक्सप्रेस की आरटीआई पर जो आ, सूचना आई है भारत सरकार के उस मंत्रालय की तरफ से, उसमें कहा गया है, और इसके पहले ज्वाइंट सेक्रेटरी के लिए जो आई थी अधिसूचना, उसमें भी यह बात साफ की गई थी कि ये वन पोस्ट के तहत, यानी एक पोस्ट जो है वो उसके आधार पर नियुक्ति की जा रही है, यानी अनेक पोस्ट को लेकर एक समग्र एक अधिसूचना जारी करने की बात नहीं की जा रही है। तो एक पोस्ट के अगेंस्ट, एक वैकेंसी के अगेंस्ट अगर कोई नियुक्ति होती है तो उसमें Reservation का कंसेप्ट अपने आप लागू नहीं होगा। ये ज्वाइंट सेक्रेटरी वाली जो नोटिफिकेशन जारी हुआ था उसमें एक तरह की दलील ये भी दी गई थी। और अब जब ये 400 लोगों की नियुक्तियों की बात चल रही है तब भी ये कहा गया है कि चूंकि ये एक तरह का कॉन्ट्रैक्ट है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि ये जो इस तरह की जो नियुक्तियां की जा रही हैं ये एक खास ढंग का कॉन्ट्रैक्ट होगा, इसमें कुछ वर्ष तय होंगे, कुछ समय तय होगा, कुछ प्रावधान तय होंगे, सेवा शर्तें कुछ अलग ढंग की होंगी। तो ये कुल मिलाकर कहने का मतलब यह है कि एससी एसटी ओबीसी के लिए अब इसमें कोई प्रावधान नहीं होगा कि उनको सामाजिक शैक्षिक जो पिछड़ापन है उसके आधार पर आरक्षण दिया जाए। और ये बड़ी दिलचस्प बात है कि ज्वाइंट सेक्रेटरी के नौ नियुक्तियां जो भारत सरकार ने की डायरेक्ट बगैर यूपीएससी का एग्जामिनेशन दिए हुए, वो नियुक्तियों में एक भी व्यक्ति एससी एसटी ओबीसी समाज से नहीं आया था। यह कम दिलचस्प बात नहीं है। तो क्या माना जाए कि भारत सरकार अपने ढंग की एक Bureaucracy बना रही है? क्या यह माना जाए कि जिस प्रशासनिक सुधार की मांग संसद में होती रही है समय समय पर, उसको दरकिनार कर एक ऐसे सुधार के नाम पर कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर बिल्ड किया जा रहा है जो मौजूदा रूलिंग पार्टी के लिए अनुकूल ही केवल न हो बल्कि उनके लिए आंख मूंद कर समर्थन देने वाला हो? तो क्या हम माने कि भारत की Bureaucracy में ऐसे लोग आएंगे जो सत्ता शीर्ष पर जो लोग आ रहे हैं चुनकर उनकी निजी पसंद के होंगे? क्या वो उनका जो कमिटमेंट होगा सिर्फ एक नेता एक पार्टी के प्रति होगा? उनका कमिटमेंट जिस तरह संविधान के प्रति हमारी सामाजिक, हमारी प्रशासनिक, हमारी राजनीतिक संरचना जो पूरी की पूरी बुनावट है हमारी संरचना की, उसके प्रति न होकर केवल एक वजूद उसका होगा कि भाई ये जो नेता ऊपर बैठा है, जो सरकार चलाने वाले लोग हैं, सिर्फ हमारी प्रतिबद्धता, हमारी जो वचनबद्धता है सिर्फ उनके प्रति होगी। मुझे लगता है कि ये एक बहुत दिलचस्प, बहुत विवादास्पद और बहुत चिंताजनक पहलू है जिस पर पूरे भारत की जनता को सोचने की जरूरत है। और मित्रों, आपसे एक बात और शेयर करूंगा, ये मत भूलिए कि जो दलील दी जा रही है कि ये बहुमत से चुनी हुई, प्रचंड बहुमत से चुनी हुई सरकार है, इसलिए जो चाहे वो कर ले। तो दोस्तों, आज जब Bureaucracy को तोड़ा मरोड़ा जा रहा है, आज जब उसको जवाबदेह समाज के प्रति, पूरी व्यवस्था के प्रति, आम इंसान के प्रति जवाबदेह बनने के बजाय सिर्फ एक पार्टी, एक नेता या नेताओं के एक झुंड के प्रति अगर केवल उसकी वचनबद्धता, जवाबदेही केवल निश्चित की जा रही है, तो यकीन मानिए लोकतंत्र का ये गहरा संकट है। और दूसरा जो सबसे बड़ा संकट नजर आ रहा है कि समाज के अत्यंत दबे कुचले लोग, उत्पीड़ित समाज के लोग, जो ब्रिटिश पीरियड से लेकर आज़ादी के बाद लंबे समय तक जिनकी नुमाइंदगी, जिनका रिप्रेजेंटेशन नहीं था भारत की Bureaucracy में, जो धीरे-धीरे बढ़ा है। और अब भी भारत में अगर देखा जाए तो दबे कुचले लोगों का रिप्रेजेंटेशन बहुत कम है। OBC कहा जाता है इस देश में 54% के आसपास है, लेकिन OBC का भारत की जो सेंट्रल सर्विसेज हैं उसमें रिप्रेजेंटेशन आज भी 12.9% से ज़्यादा नहीं है, यानी 13% से भी कम है। भारत के जो सेंट्रल विश्व, केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं, इन केंद्रीय विश्वविद्यालयों में ही अगर आप केवल ले लीजिए उन प्रोफेसर्स का, असिस्टेंट प्रोफेसर्स का, एसोसिएट प्रोफेसर्स का जो ब्रेकअप, तो उसमें OBC समाज से जिसकी बात मैं कर रहा था कि माना जाता है कि चौवन परसेंट आबादी उनकी देश में है, लेकिन पूरे भारत के केंद्रीय विश्वविद्यालयों में OBC के 245 केवल असिस्टेंट प्रोफेसर्स हैं, एसोसिएट प्रोफेसर सिर्फ चार और चार ही प्रोफेसर बताए जाते हैं। ये एक आंकड़ा हैरतअंगेज है। और केंद्रीय जो सेवाएं हैं उनका मैंने आपको पहले ही बताया कि वो 12 परसेंट भी नहीं, 12.9 परसेंट के आसपास बताया जाता है। आज़ादी से अगर देखा जाए पहले का हाल तो उसमें बदलाव ज़रूर आया है, लेकिन जिस तरह के बदलाव की परिकल्पना हमने की थी, हमारे समाज ने की थी या हमारे तमाम राजनीतिक दलों, दलों ने जिस तरह के क्लेम किए थे, उस क्लेम की, उस दावेदारी की धज्जियां उड़ रही हैं। मुझे लगता है कि भारत के समाज के इंक्लूसिव, ज़्यादा समावेशी होने, लोकतंत्र को ज़्यादा मजबूत आधार देने की पूरी की पूरी प्रक्रिया नौकरशाही में इस बदलाव के जरिए शायद और ज़्यादा ख़राब की जाएगी और ज़्यादा डिसरप्ट की जाएगी और एक एक ऐसी स्थिति पैदा होगी जहां Bureaucracy अपने विवेक से काम न कर अपने राजनीतिक पॉलिटिकल मास्टर्स के डायरेक्शन पर, उनके उनके इशारे पर काम करे। और ये भारत के संविधान के लिए, संवैधानिक लोकतंत्र के लिए, आवाम के व्यापक हितों के लिए एक वाकई मुश्किल मंजर होगा। हम अपनी बातचीत इसी मुकाम पर ख़त्म करते हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि इस बातचीत पर आप अपने विचार भी ज़रूर दें। आप क्या सोचते हैं भारत सरकार जो इस तरह के कदम उठाने जा रही है, कुछ कदम उठा चुकी है, क्या आपका आपका क्या सोचना है, इस पर ज़रूर हमें आप बताएं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।